प्रेजेंटिंग सिविल गुरुजी एप एप एवलेबल इन गूगल प्ले स्टोर डाउनलोड नाव दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सर्वेंग से जुले कुछ इंपोर्टेंट कोश्टन्स नमस्कार दोस्तो मैं इंजिनियर प्रकाश्मिवडा कॉर्परेट ट्रेनर स्वागत करता हूँ आपका एक बार फिर से से विल इंजिनियर्स की विच्चतर दुनिया में दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सर्वेंग से जुले कुछ इंपोर्टेंट कोश्टन्स जो हमें इंटर्वियू में पूछे जाते हैं चाहे आप सर्वेर की जौप के लिए जाएं या फिर साइड इंजिनियर्स की जौप के लिए जिसमें हम से पहले सबसे पहले जो कुछा जाता है वो है कि सर्वेंग क्या होता है तो इसके लिए हम कह सकते हैं कि अर्थ की सर्फेस पर लिनियर और अंगुलर मेजरमेंट करने को हम सर्वेंग कहते हैं अगला कुश्चन है हमारा what is a servier, servier क्या होता है तो हम कह सकते हैं कि servier एक ऐसा विक्ती होता है जो कि हमारे construction work में या फिर हमारी property का सिमांकन करता है और किसी भी बड़े construction work के लिए जो engineer को अर्थ की surface के बारे में जानकारी चाहिए होती है map बनाने के लिए वो data servier ही survey करके engineer को provide करता है अगला है हमारा what is an automatic level मतलब automatic level क्या होता है हम कह सकते हैं कि dumpy level या auto level ही हमारा automatic level है जिसकी help से हम survey कर सकते हैं level को transfer कर सकते हैं और किसी भी building की height का पता लगा सकते हैं अगला हमारा सवाल है what is a level staff लेविल स्टाफ क्या होता है तो लेविल स्टाफ एक leveling rod की तरह work करता है जो की aluminum और wooden का बना हुआ होता है इसके उपर scale की तरह number लिखे हुए होते हैं जो की हमारा automatic level लेने में help करता है इसकी स्टाफ से हम leveling कर सकते हैं और हमारी building के vertical और horizontal levels का भी पता कर सकते हैं अगला है हमारा explain fundamental principle of surveying की मतलब surveying के principles के बारे में बताईए तो हम कह सकते हैं work to whole part किसी भी बड़े plot को part by part में divide करके उसका survey करना surveying का first principle है और इसका second principle है कि दो points के बीच में pythagoras theorem लगा कर तीसरा point find करने को हम surveying के principle में count करते हैं अगला है हमारा what is an EDM in surveying की surveying में EDM क्या होता है तो हम कह सकते हैं कि एक ऐसा instrument जिसकी help से हम दो points के बीच की distance को measure कर सकें उसे हम EDM कहते हैं surveying में और जो instrument है फर हमारा TSTV हो सकता है मतलब total station theodolite और total station ये हमारा EDM instrument है EDM का मतलब की electronic distance measurement इसके help से हम किसी भी दो points के बीच की distance को measure कर सकते हैं इसका दिकतर use building construction में और highway road construction में किया जाता है अगला है हमारा what is meant by hydrographic survey तो हम कह सकते हैं कि ऐसा survey जो की पानी के ऊपर किया जाता है जिसमें हम पानी की निचली सता में इस चीजों के बारे में भी जानकारी लेते हैं और हम कह सकते हैं कि अर्थ और पानी के surface के बीच की जो line होती है उसके बारे में भी हम hydrographic survey में जानकारी लेते हैं यह survey हम समुद्र में तेल के कुओ की drilling करने के लिए या फिर समुद्र में किसी भी प्रकार का bridge निर्मान करने के लिए हमें सबसे पहले hydrographic survey ही करना होता है अगला है हमारा explain difference between a plan and a map मतलब plan और map के पीच में क्या difference है तो हम कह सकते हैं plan एक ऐसी sheet होती है जिसे हम अपने personal construction work के लिए use करते हैं जिसमें हम scale की help से large area को paper पर दरशाते हैं और अकर map को कहें तो map में भी हम बहुत बड़े large area को paper पर दरशाते हैं उसमें कुछ और extra line ने भी बनी हुई होती है जैसी कि हम उसमें road, canal, river और contour line भी हम map में दरशाते हैं परन्तु plan में हम सरिफ जो हमें अपना construction करना होता है उसी चीज़ को दरशाते हैं अगला है हमारा what is sea level, survey of India द्वारा 19 साल तक हर घंटे समुद्र की high tide और low tide का data collect किया गया उसके बाद में high tide और low tide का एक average निकाला गया जिसे हम mancy level कहते हैं इसके अलावा दोस्तों एक और interview में पूछा जाने वाला सबसे महतपून question होता है कि RL किसे कहते हैं RL हमारा होता है reduced level जो की हमें MSL के द्वारा ही प्राप्त होता है इसी तरह की और जानकारी के लिए जोड़े रहे हमारे साथ में और वीडियो को like, share, subscribe करें करना है कुछ खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरू जी के साथ धन्यवाद